Hello friends, welcome back to Shalini academics. मेरा नाम है शालिनी वर्मा और आज मैं आप सभी के साथ डिस्कस करने जा रही हूँ क्लास 11th का चैप्टर नंबर 7 जिसका नाम है test measurement and evaluation. So student, start करने से पहले मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगी, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक लाइक, शेयर, सब्सक्राइब नहीं करा है तो कर दीजिए। नीचे दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि इस चैनल से जुड़ी हुई लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपके पास पहुंचती रहे। सो स्टूडेंट्स, ये मेरे सोशल मीडिया हैंडल अकाउंट है, आप मुझे Instagram, Facebook, टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। सामने मैंने आपको आईडी प्रोवाइड करा दी है, तो चलिए शुरू करते हैं। सो स्टूडेंट, ऑलरेडी हमने 7.1, 7.2, 7.3 कंप्लीट कर दी है। 7.5 हमारी जो वीडियो है काफ़ी पार्ट्स में बन रही है। सो स्टूडेंट, हम 7.5 टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं। जैसे कि मैंने आपसे कहा था कि 7.5 यूनिट काफ़ी बड़ी है, उसको अच्छे से समझने के लिए उसके काफ़ी पार्ट आएंगे। सो ऑलरेडी 7.5 के मैंने कुछ पार्ट अपलोड कर दिए हैं, आप उसको देख लीजिएगा। आज हम डिस्कस करने वाले हैं आगे के पार्ट के बारे में, तो चलिए शुरू करते हैं। सो स्टूडेंट, हम डिस्कस करने वाले हैं बैरो फिटनेस टेस्ट के बारे में। बहुत ही इजी टेस्ट है। इसका पर्पस बेसिकली ये होता है हमारी लेग की स्ट्रेंथ को चेक करना। आगे इसमें बता रखा है इक्विपमेंट क्या क्या चाहिए, हमें एक टेप चाहिए मेजर करने के लिए। सो स्टूडेंट, इसका प्रोसीजर डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले आपने स्टार्टिंग लाइन पे खड़े हो जाना है, देन आपने अपनी बॉडी की स्ट्रेंथ यूज करते हुए आगे की तरफ जंप करना है और आपने ऐसा 3 बार करना है। आपके 3 रिकॉर्ड को मेजर करा जाएगा। सपोज आप फर्स्ट पे यहाँ पर लाई करते हैं, सेकंड पे आप यहाँ पर लाई करते हैं एंड थर्ड जंप में आप यहाँ पर लाई करते हैं। सो स्टूडेंट, ये जो आपके 3 पॉइंट हैं वो स्टार्टिंग पॉइंट से यहाँ तक मेजर करे जाएंगे। फर्स्ट पॉइंट, देन स्टार्टिंग से लेके यहाँ तक सेकंड पॉइंट को मेजर करा जाएगा, देन स्टार्टिंग से लेके थर्ड पॉइंट को यहाँ तक मेजर करा जाएगा। सो स्टूडेंट, जो आपका सबसे दूर वाला पॉइंट होगा उसको रिकॉर्ड करा जाएगा और उसी से हमें पता चलेगा कि आपकी लेग में कितनी स्ट्रेंथ है और ये फिटनेस टेस्ट यहीं पे फिनिश हो जाएगा। सो स्टूडेंट्स, अगला टेस्ट देख लेते हैं जिसका नाम है क्रॉस वेबर टेस्ट। ये बहुत ही इजी टेस्ट है। So students, there are 5 items in this test for measuring strength. 5 items हैं जिसके थ्रू हम मेजर करते हैं कि हमारी मस्कुलर स्ट्रेंथ कितनी है। सो टेस्ट 1 में आपने क्या करना है, to measure the muscular strength of the stomach and back muscle. इसमें हम स्टमक और बैक मसल की स्ट्रेंथ को मेजर करते हैं। सो स्टूडेंट, ये टेस्ट बहुत ही आसान है। सबसे पहले तो आपने इस तरीके से मैट पे लेट जाना है, उसी के साथ साथ जो टेस्टर होगा वो आपके लेग को होल्ड करेगा। आपके दोनों हाथ आपके सर के पीछे होने चाहिए। आपने पूरी बॉडी स्ट्रेंथ का इस्तेमाल करते हुए इस तरीके से पोजीशन लेनी है।
अगर आप इस पोजीशन को नहीं ले पाते हैं, आपसे ये पोजीशन नहीं ली जा रही है, आपको मिलेगा जीरो मार्क। अगर आप इस पोजीशन को ले लेते हैं तो आपको मिलेंगे वन मार्क। और स्टूडेंट इसी के साथ आपकी स्टमक और बैक मसल की स्ट्रेंथ को मेजर करा जाता है। सो स्टूडेंट हम बात करेंगे टेस्ट टू की, to measure the strength of the stomach and abdomen muscle. ये टेस्ट जो है वो स्टमक और एब्डोमेन मसल्स को टेस्ट करने के लिए करा जाता है कि आपका जो स्टमक है वो कितना स्ट्रांग है, उसी के साथ साथ जो आपकी नीचे की मसल्स हैं वो कितनी स्ट्रांग है, इसको टेस्ट करता है। तो स्टूडेंट करना कुछ नहीं है, जिस तरीके से आप टेस्ट वन में लाई डाउन हुए थे सेम उसी तरीके से होना है। सो स्टूडेंट फर्क सिर्फ इतना है कि इस बार जो आपकी लेग्स हैं वो बेंड होंगी और आपकी जो एंकल है वो टच होगी आपके हिप के साथ। जो आपका टेस्टर होगा वो आपकी लेग को होल्ड करेगा एंड देन आपने अपवर्ड आने की कोशिश करनी है। अगर आप इस तरीके से अपवर्ड नहीं आ पाते हैं तो आपको मिलेंगे जीरो मार्क। और अगर आप इस टेस्ट को पार्शली परफॉर्म करते हैं, यानी कि आप सिर्फ थोड़ा ही उठ पा रहे हैं, तो भी आपको जीरो मार्क्स ही मिलेंगे। आपको प्रॉपरली इस तरीके से पोजीशन लेनी पड़ेगी, तभी आपको जो है वन मार्क मिलेगा। और इस टेस्ट से स्टूडेंट हमारी चेक होगी स्टमक और एब्डोमेन मसल्स की स्ट्रेंथ। सो स्टूडेंट टेस्ट थ्री की बात कर लेते हैं, to measure the muscular strength of the leg abdomen muscles. So student हम इसमें लेग की स्ट्रेंथ को मेजर करते हैं। सिंपली आपने लाई डाउन करना है, देन आपने अपनी दोनों लेग को ज्वाइन करके इस तरीके से आपने ऊपर की तरफ लिफ्ट करना है और ये जो गैप है वो आपका टेन इंचेस का होना चाहिए। आपने इस टेस्ट को टेन सेकेंड तक करना है। हर एक सेकंड में आपको एक नंबर मिलेगा, लेकिन ये बहुत जरूरी है कि आपका ये वाला पार्ट जमीन से ऊपर नहीं आना चाहिए। अगर आप इस टेस्ट को वन सेकंड के लिए करते हैं तो आपको एक नंबर मिलेगा, दो सेकंड के लिए दो नंबर मिलेंगे और इसी तरीके से दस सेकंड तक अगर आप ये कर लेते हैं तो आपको दस मार्क्स मिल जाएंगे। लेकिन अगर आप इस टेस्ट को करने में फेल हो जाते हैं तो आपको मिलेंगे zero marks. So student test four की बात करेंगे, to measure the muscular strength of the upper side of the back. So student करना क्या है, आपने इस तरीके से उल्टा लेट जाना है, आपका जो स्टमक है उसके नीचे पिलो रखना है एंड जो टेस्टर है वो आपकी नीचे की बॉडी को बहुत टाइटली होल्ड करेगा। आपने क्या करना है, आपने अपना हेड, अपने शोल्डर और अपनी चेस्ट को ऊपर उठाना है आगे। सो स्टूडेंट आपने ये तीनों पार्ट्स को फ्लोर से ऊपर उठाने की कोशिश करनी है। हर एक सेकंड पे आपको एक मार्क मिलेगा। अगर आप इस टेस्ट को टेन सेकंड तक कर लेते हैं तो आपको टेन मार्क मिल जाएंगे, लेकिन अगर आप इस टेस्ट को बिल्कुल भी नहीं कर पा रहे हैं तो आपको जीरो मार्क्स दिए जाएंगे। और इसी तरीके से आपकी अपर साइड की जो स्ट्रेंथ है उसको चेक करा जाएगा। Test five, to measure the muscular strength of the lower side of the back. So student again आपने इस तरीके से उल्टा लेट जाना है, नीचे पिलो रखना है एंड स्टूडेंट जो टेस्टर है वो आपकी बैक को होल्ड करेगा।
एंड आपने जो है अपनी लेग को 10 इंचेस तक ऊपर उठाना है। अगर आप इस पोजीशन में टोटल 10 सेकेंड तक रहते हैं तो आपको 10 मार्क्स मिल जाएंगे और हर एक सेकंड में परफॉर्म करने पे आपका एक मार्क ऐड होता रहेगा। लेकिन अगर आप ये बिल्कुल भी नहीं कर पा रहे हैं तो आपको 0 मार्क्स दिए जाएंगे और इस टेस्ट को परफॉर्म करके आप मैक्सिमम 10 मार्क्स को गेन कर सकते हैं। सो स्टूडेंट्स, इसी के साथ क्रॉस वेबर टेस्ट फिनिश होता है और आ, और स्टूडेंट इसी के साथ आपका जो स्कोर कार्ड है वो बताएगा कि आपकी बॉडी के अंदर कितनी मस्कुलर स्ट्रेंथ है। सो स्टूडेंट, हम डिस्कस करेंगे बैरो मेडिसिन बॉल थ्रो। ये बहुत ही इजी टेस्ट है। सो स्टूडेंट, आपकी इसमें शोल्डर और आर्म स्ट्रेंथ को मेजर करा जाता है। इक्विपमेंट क्या चाहिए, एक मेडिसिन बॉल की नीड होगी, 1 KG for girls and 3 KG for boy. यहाँ से एमसीक्यू पूछा जाता है कि लड़कियों के लिए कितनी केजी की बॉल होनी चाहिए, तो आपको पता होना चाहिए 1 केजी फॉर गर्ल एंड लड़कों के लिए 3 केजी फॉर बॉयज। इसी के साथ साथ हम प्रोसीजर को एक बार देख लेते हैं। सो स्टूडेंट, जो पार्टिसिपेंट है वो एक पॉइंट पे जाके खड़ा हो जाएगा, देन अपनी पोजीशन ले लेगा, बॉल को इस तरीके से अपने पास रखना है, देन पूरी स्ट्रेंथ के साथ बॉल को थ्रो करना है। ऐसा करने के लिए पार्टिसिपेंट को 3 अटेम्प्ट दिए जाएंगे, तीनों में से जो बेस्ट रिकॉर्ड होगा उसका वो रिकॉर्ड कर लिया जाएगा और उससे हमें पता चल जाएगा कि उसके शोल्डर और उसकी आर्म में कितनी स्ट्रेंथ है। और स्टूडेंट्स, इसी के साथ ये टेस्ट फिनिश हो जाएगा। सो आई होप गाइज आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है, यूजफुल लगी है। सो प्लीज मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी के साथ साथ नीचे दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि इस चैनल से जुड़ी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपके पास पहुंचती रहे। At the end I will say you can follow me on my Instagram, Facebook, Telegram. So thank you guys, thank you very much.